भारत की दूसरी न्यूक्लियर सबमरीन अरिघात कल नेवी को मिल सकती है। 6000 टन वज़न 750 किलोमीटर दूर मिसाइल अटैक करने में सक्षम। भारत की दूसरी न्यूक्लियर सबमरीन अरिघात बनकर तैयार है। इसे कल यानी उनतीस अगस्त को इंडियन नेवी को सौंपा जा सकता है। अरिघात को साल 2017 में लॉन्च किया गया था। इसके बाद इसकी टेस्टिंग जारी रही। अब फाइनली इसे कमीशन किया जाएगा। अरिघात आईएनएस अरिहंत का अपग्रेड वर्जन है। इसे विशाखापत्तनम में भारतीय नौसेना के शिप बिल्डिंग सेंटर में बनाया गया था। अरिहंत की तरह ही अरिघात 750 किलोमीटर की रेंज वाली के 15 मिसाइलों से लैस होगी। भारतीय नौसेना अब तक तीन न्यूक्लियर सबमरीन तैयार कर चुका है, जिसमें से एक अरिहंत कमीशन है, दूसरी अरिघात मिलने वाली है और तीसरी एस थ्री पर टेस्टिंग जारी है। इन सबमरीन के ज़रिए दुश्मन देशों पर परमाणु मिसाइल दागी जा सकती हैं। 2009 में पहली बार सांकेतिक तौर पर पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह की पत्नी ने कारगिल विजय दिवस के मौके पर आईएनएस अरिहंत को लॉन्च किया था। इसके बाद 2016 में इसे नौसेना के बेड़े में शामिल किया गया। अगले पाँच साल में दो और पनडुब्बियों को भारतीय नौसेना ने लॉन्च किया है। 2009 में लॉन्च करने से पहले भारत ने पनडुब्बियों को दुनिया से छुपा रखा था। 1990 में भारत सरकार ने एटीवी यानी एडवांस टेक्नोलॉजी वेसल प्रोग्राम शुरू किया था। इसके तहत ही इन पनडुब्बियों का निर्माण शुरू हुआ था। INS Arighat समुद्र के अंदर मिसाइल अटैक करने में उसी तरह सक्षम है, जिस तरह अरिहंत ने 14 अक्टूबर 2022 को टेस्टिंग की थी। अब अरिहंत से के 15 एसएलबीएम की सफल टेस्टिंग की गई थी। इसी के साथ भारत, अमेरिका, फ्रांस, रूस, ब्रिटेन और चीन के अलावा दुनिया का छठा न्यूक्लियर ट्रायड देश बन गया था। इसे हम भारत और पाकिस्तान के उदाहरण से समझते हैं। मान लीजिए भारत और पाकिस्तान कश्मीर में आतंक के मुद्दे पर युद्ध की तैयारी करने लगते हैं। परमाणु हथियारों को छोड़ दें तो सैनिक शक्ति के मामले में भारत पाकिस्तान पर काफ़ी भारी है। यानी युद्ध हुआ तो भारत की जीत तकरीबन तय है। ऐसे हालात में पाकिस्तान भारत पर परमाणु हमला करने का प्लान बनाने में जुट जाता है। अब सवाल ये है कि पाकिस्तान सबसे पहले क्या सोचेगा? इसका जवाब है कि ऐसे में पाकिस्तान की सबसे बड़ी चिंता होगी कि अगर वो परमाणु हमला करता है तो भारत भी जवाब में उस पर परमाणु हथियार इस्तेमाल करेगा। इस तरह पाकिस्तान खुद भी तबाह हो जाएगा। ऐसे में पाकिस्तान भारत पर इतने ज़्यादा परमाणु बम गिराने का प्लान बनाएगा कि भारत की ज़मीन पूरी तरह तबाह हो जाए और वो पाकिस्तान पर जवाबी हमला करने की स्थिति में न रहे। इधर भारत पहले से ऐसे किसी परमाणु हमले के जवाब में दुश्मन पर परमाणु हमला करने की क्षमता को बचाए रखने की तैयारी किए बैठा होगा। इसके दो तरीके हैं। परमाणु बमों से लैस मिसाइल और लड़ाकू विमानों को ऐसी जगह पर तैनात रखना जो परमाणु हमले के बावजूद पाकिस्तान को जवाब दे सकें।